नमस्कार मित्रों, जै मातादी दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, हमारे यूट्यूब चैनल में और उनसे भी कई गुना आज के इस ज्यान वर्धक खास और महत्वपूर्ण ज्योतिश कार्यक्रम में व्रिश्चिक राशिवालों, मेरे प्यारे मित्रों, आ आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, आपकी जानकारी के लिए बता दे, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आप सभी के जीवन काल में बहुत बड़ा टहल का मचने वाला है, जी हां, और आपको बता दे, कि आज की यह संपूर्ण वीडियो ग्रह गोचर पर आधारित है दो क्योंकि अगले 24 घंटे के अंदर जो बदलाव आपकी जिन्दगी में होने वाला है, इसे देखकर सब लोग पागलों की तरह करने लगेंगे, जी हां, कुछ लोग देख देखकर बेहोश हो जाएंगे, जी हां, इसलिए आज की यह वीडियो जो पूरा नहीं देखेगा, वह लोग बाद में बहुत पच्छताएंगे, जी हां, आप बिलकुल सही सुनाइए, आपकी जानकारी के लिए बता देएं कि आने वाली अगले 24 घंटे के अंदर बहुत बड़ा बवाल आपकी जिन्दगी में खड़ा होने वाला है, जी हां दोस्तों, आने वाले अगले 24 गंटे के अंदर आपकी आँखों से, जी हां मेरे प्यारे मित्रों, आपका दोनों आखों से खुशी के आंसु नहीं, बलकि खुशी की गंगा बहने वाली है, पांच बहुत बड़ी तूफानी खबर, अगले 24 घंटे के अंदर आपको मिलने वाली है, जिससे खुश होकर होल और नगाड़ा दोनों बजाना पड़ेगा, दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दे कि धन की देवी, माता रानी लक्ष्मी जी के आशीरवात से, और जगत के पालनहार भगवान श्री हरी विश्नु जी के आशीरवात से आने वाले, अगले 24 घंटे के अंदर पा बढ़ा बदलाव, जी हां, जिससे कि आपका भाग्य उदय हो जाएगा, दोस्तों, आपको बता दे कि अब अचानक से आपके जीवन में टहल का मचेगा, और ऐसा टहल का मचेगा, कि देखने वाली सब लोग पागल हो जाएंगे, देख देख कर बेहोश हो जाएंगे, सब आपके उपर माता लक्ष्मी जी और भगवान श्री हरी विश्नु जी का आशीरवाद है, अब आप अपने जीवन में ही बहुत तरक्की करने वाले हैं, बहुत तेजी से आगे बढ़ने, इसलिए आपकी जानकारी के लिए बता दें, कि काम्याबी और सफलता अब आपकी क अदम चूमेगी, दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, कि आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर अचानक से बहुत बड़ी कीमती चीज आपकी हाथ लगेगी, एक प्रकार से यूं कहें, कि हीरे मोती से भी कीमती चीज अगले 24 घंटे के अंदर आपको मिलेगी, ऐस अंतरिक्ष के ग्रह गोचर का आदेश है, जी हाँ, क्योंकि इस बार ग्रहों की दिशा बदल ले जा रही है, और जब ग्रहों की दिशा बदलेगी, तो आपकी कुंडली की दशा बदलेगी, अब आपको हर एक प्रकार के सुख मिलने वाला है, जीवन से आपके जीवन से जुड़ी हर एक सुख आप आपको प्राप्त होने वाला है। तो कौन-कौन सी बड़ी सुख मिलेगी। अगले 24 घंटे के अंदर यह जानने के लिए आप इस वीडियो को एकदम शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। वीडियो को। थोड़ा सा भी मिस मत कीजिएगा। वरना बहुत बड़ा मौका आपके हाथ से जा सकता है। वीडियो में एक-एक करके उन सभी रहस्यमई बातों के बारे में बताएंगे। उन राज के बारे में बताएं जो राज अभी तक आप से छुपे हुए हैं। ये राज की बात आपको किसी ने नहीं बताया होगा और ना ही कोई आपको बताएगा। आप सभी को पता ही है कि वीडियो में जो भी बातें हम बताते हैं वह सभी बातें ग्रह गोचर पर आधारित होती है। जो की एक भी परसेंट गलत होने का सवाल ही पैदा नहीं होता है। दोस्तों हम इतने दावे के साथ इसलिए कहते हैं क्योंकि हम और हमारा पूरा टीम पूरी तरह से जाच पड़ताल करने के बाद पूरी कुंडली विशलेशन करने के बाद वीडियो का निर्मान करते हैं। इसलिए इतने दावे के साथ हम कहते हैं कि यह भविश्यवानी एक भी परसेंट गलत नहीं हो सकती। आगे वीडियो में हम सम्पूर्ण जानकारियां देंगे, अगले 24 घंटे का महाराशिपहल भी बताएंगे। सभी लाभ हानी के बारे में बताएंगे, वीडियो को अंत तक देखिएगा, लेकिन उससे पहले यदि आप धन की देवी माता, रानी लक्ष्मी जी और जगत के पालनहार भगवान श्री हरी विश्नु जी के सच्चे भक्त हैं, तो वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा, और नीचे कमेंट बॉक्स में तीन बार जया माता, दी जये श्री हरी विश्नु जी जरूर लिखें, माता रानी और भगवान विश्नु जी का आशीरवाद आप और आपके पूरे परिवार पर सदैव बनी रहेगी, कोई भी कष्ट, कोई भी परेशानी, कोई भी मुसीब दोस्तों आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपके दोनों आखों से खुशी के आंसू बहने वाली है, एक प्रकार से यूं कहें कि आपके दोनों आखों से खुशीयों की गंगा बहने वाली है, क्योंकि यह जो अगले 24 घंटे का समय है, यह समय आपके लिए बहुत ही किस समय भाग्य उदय का समय रहने वाला है। देखिए दोस्तों इस समय में नई नौकरी में सफलता मिलने के साथ साथ पुराने नौकरी में भी प्रमोशन के योग बन रहे हैं। जी हां। और यह सब अचानक ही हो रहा है। दोस्तों अगले 24 घंटे के अंदर आपकी कुंडली में बहुत बड़ा उलट फेर होगा। अगले 24 घंटे के अंदर बहुत बड़ी कीमती चीज आपके हाथ लगेगी। दोस्तों। कहते हैं ना, जिनकी किस्मत अच्छी होती है, उन्हें कम महनत में बड़ी सफलता मिल जा उन्हें अपने जीवन में बहुत सारी कठिनाईयों का सामना करना पड़ता है। बहुत मुश्किल समय से गुजरना पड़ता है। और ऐसे समय में हर कोई इनसान चाहता है कि हमारी किस्मत अच्छी हो। हमें कम मेहनत में बड़ी सफलता मिली और वह सभी चीज हमें प्राप् से आपकी सभी इच्छा पूरी होने वाली है, बहुत ही भग्यशाली समय आपके जीवन में आने वाला है, तो आप इस शुभ समय का कैसे लाब उठाते हैं, और किस प्रकार से आपको इन सभी सुखों का लाब मिलेगा, यही हम आज के इस वीडियो में जानेंगे और जाने का प्रयास करेंगे, दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कल युग में पहली बार इतना बड़ा और भयंकर बदलाव आपकी जिंदगी में होगा, अब आप चैन की सांस लेने वाले हैं, दुख दर्द अब आपकी जिंदगी से दूर होने वाला है और सुखों का आगमन आपके जीवन में होने वाला है, दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, धन के देवता भगवान कुबेर महाराजी के आशीरवाद से अब आपके बिना मेहनत का फल मिलेगा, जी हाँ, मेहनत करते करते आप ठक गए होंगे, लेकिन अब आपको मेहनत करने की जरूरत नहीं है, अब आप बिना मेहनत का फल प्राप्त करेंगे, जी हाँ, मेरे प्यारे मित्रों, आप बिलकुल सही सुन रही है, आपको बताना चाहेंगे, इस समय नौकरी से संबंधित, खुशखबरी मिल सकती है, संतान से संबंधित, खुशखबरी मिल सकती है, शिक् से संबंधित शुमांगलिक कार्यक्रम की रूप रेखा भी बनेगी और ये वह समय होगा जब आप कोई नया वाहन मकान दुकान आदी की खरीदारी कर सकते हैं, नए कारियों की भी रूप रेखा बना सकते हैं, नए कामों की शुरुआत करने के लिए समय अत्यंत शुभ साब की और काम्याबी देखकर दुश्मन बिन पानी की तरह जलते हुए नजर आएंगे। क्योंकि आपके उपर जगत के पालनहार भगवान श्री हरी विष्णुजी का आशीरवाद है, जिनके उपर भगवान का आशीरवाद रहता है, भगवान का हाथ रहता है, उन लोगों का कोई भी कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। करने का प्लान बना लिया हो, तो हारने का सवाल ही पैदा नहीं होता है, दुनिया का कोई भी ताकत उन्हें हार नहीं सकता, लेकिन जोश जुनून बना रहना चाहिए। लोग आपको गलत चीजों की और भढ़काने का पूरा प्रयास करेगा, क्योंकि लोग चाहते हैं आप गलत रास्ते पर चलें, आप पूरी तरह से बरबाद हो जाए ताकि सामने वाला व्यक्ति आपसे आगे बढ़े। देखिए दोस्तों, मुह पर सब लोग कहते हैं कि आप बहतर करें, लेकिन दिल से कोई नहीं चाहता है और कोई नहीं कहते हैं कि आप उनसे बहतर करें, और यह कल्यूक का कड़वा सत्य है, इसलिए आप क्या करने वाले हैं, अपने जीवन में क्या पाना चाहते हैं, और आ जाले में होते हैं। अगर बात समझाई हो तो वीडियो को लाइक करेगा और नीचे कमेंट बॉक्स में कहिएगा। इम्तिहान हो जाईए, भगवान आपको बहुत कुछ देना चाहता है, लेकिन आप अपनी कुछ गलती के कारण हाथ में आया मौका भी गमवा देते हैं। आने वाली अगले 24 घंटे के अंदर आपको कुछ गरीब या जरूरतमंद लोगों को मदद करने का मौका मिलेगा। औ तो आप शुद्ध मन से पानी भी पिला सकते हैं और तहे दिल से स्वागत कर सकते हैं। इससे भगवान प्रसन्न होते हैं। और जीवन में चल रहे कष्टों को दूर करते हैं। कष्टों से मुक्ति मिलती है। आप गरीब तथा जरूरतमंदों को कुछ भी दान कर सकते है अन्धन चाहे वस्त्र जो भी चीज हो आप अपने आर्थिक स्थिति के अनुसार शनिदेव महाराज जी प्रसन्न होते हैं देखिए दोस्तों अगर आपकी इच्छा और आप सहमत हैं प्राप्त करना चाहते हैं तो ही करिएगा इसमें कोई जोर जबरदस्ती नहीं है चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं देखिए दोस्तों यह समय आप अपनी सभी कामों को योजना बध तरीके से पूरा करेंगे देखिए दोस्तों योजना बनाना और कार्यों की शुरुआत करना कभी भी देर नहीं होती है कहते हैं ना जब जागो तभी सवेरा जब आपका मन हो इस समय आप अपने नए कामों की शुरुआत कर सकते हैं मन में जुनून होना चाहिए जिग्यासा होना चाहिए क्योंकि आप वह सभी कार्य कर सकते हैं जो आप सोच सकते हैं क्योंकि आपकी सोच से बड़ा इस धर्ती पर कुछ भी नहीं है दोस्तों, यदि आप बड़ा सोच सकते हैं तो आप यकीनन बड़ा कर सकते हैं, इसमें कोई दुविधा और ना ही कोई शक है, दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर मामा पक्ष से आपको बड़ा ध आप सभी को बता दें, घोडे के जैसी उडान भरेगी, आपकी किस्मत, बड़े बड़े महराजा भी अब आपके सामने हाथ फैला कर भीख मांगेंगे, जी हां दोस्तों, और कहेंगे, अरे वाह, क्या नसीब है, काश हमारी भी नसीब ऐसी होती, दोस्तों, जानकारी के ल आपको प्राप्त होने वाली है, जी हां दोस्तों, क्योंकि ग्रहों में बहुत बड़ा परिवर्तन हो चुका है, जैसा कि आप सभी लोग जानते ही हैं, मंगल का हाल ही में राश्य परिवर्तन हुआ है, बुद्ध का भी राश्य परिवर्तन हुआ है, और यहां तक शुक् किस्मत की रफ्तार घोडे से भी तेज होने वाली है वह कहते हैं ना किस्मत महरबान तो गधा भी पहलवान जी हां यही कहावत अब आपके साथ होने वाला दोस्तों हो जाईए तैयार हम आपके लिए ऐसी खुशखबरी लेकर आया हूँ जो कि दोस्तों पूरे आंगन में ढ होल बजाना पड़ेगा जी हां दोस्तों तैयार रहना एक बड़ी खुशखबरी के लिए दोस्तों अगले 24 घंडे के अंदर आपके साथ जो होने वाला है सुन कर आप खुशी से गदगद हो जाओगे जी हां दोस्तों क्योंकि दोस्तों अगले 24 घंटे के समय अवधि में आपको मिलने वाली है बहुत बड़ी खुश खबरी दोस्तों आपको बता दें कि आपकी कुंडली में काल सर्प योग बना है जो कि दोस्तों आपको बहुत बड़ी खुश खबरी मिलने वाली है अगले 24 घंटे के भीतर यह काल सर्प योग आपके जीवन में ऐसा चमतकार कर जिसके बारे में आपने कभी ना ही सोचा होगा और ना ही कभी कलपना की होगी दोस्तों, इनसान को कर्मों के परिणाम किसी ना किसी रूप में जरूर मिलते हैं। जिसके बारे में जरूर मिलते हैं तो उन्हें अच्छा फल मिलता है और जो बुरा कर्म करते हैं उन्हें बुरा फल मिलता है। आज इसी के उपर इस वीडियो में चर्चा करेंगे और एक-एक जानकारियां आपके साथ शेयर करेंगे। सभी जानकारियां ग्रह गोचर पर आधारित हैं। दोस्तों आने वाली अगले 24 घंटे के अंदर ऐसी खुशखबरी आपको मिलेगी जिससे की लोग भी कहेंगे अरे वाह क्या किस्मत है। काश ऐसी किस्मत हमारी भी होती। प्रभु दोस्तों आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपको पांच बड़े शुभ समाचार यानि की बहुत बड़ा सर्प्राइस मिलेगा। जी हाँ दोस्तों आज आर्थिक स्थिती में वृध्धिके योग बन रहे हैं। नौकरी में प्रमोशन की संभावना दिखाई दे रही है। आज आपकी मेहनत रंग लाएगी आपकी पद प्रतिष्ठा मान सम्मान बढ़ेगा और अगर आप व्यापार करते हैं तो व्यापार में देखेंगे। आपकी जिन कारियों में आपको लाब नहीं हो रही थी, उन कारियों में भी अब आपको दुगना लाब होता हुआ दिखाई देना। यानि कि आप दिन दुगनी रात चोगुनी तरक्की करने वाले हैं। क्योंकि दोस्तों, आज कई बड़े राज्यों और धन योग का निर्माण हो रहे हैं। जैसा कि दोस्तों, भाग्यवान योग और कार्य सिध्ध योग बनता हुआ दिखाई दे रही है। अब आपको हर एक कामों में सफलता मिलने वाली है। दोस्तों, नसीब का असली खेल तो अब शुरू होगा, ऊपर वाले का दो बड़ा फैसला आ गया है। अब आपका एक-एक सपना सच होगा और घर परिवार और पूरा मोहला खुश हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, वह कहती है ना, मनुष्य के जीवन में परिवर्तन होते रहती है। कभी उन्हें धन दौलत की प्राप्ती होती है, तो कभी उन्हें मायूसी का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, जिंदगी का हकीकत अब आपको पता चलने वाला है। आपके जिंदगी के किस्मत में क्या लिखा है, यह अब आपको समझ आने वाला है। जी हाँ दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें कि आपकी जिंदगी का सबसे महत्वपूर्ण समय आने वाला है। दोस्तों, जो घटना आप सभी के जीवन काल में घटित होने वाली है, इस घटना को स्वयम ब्रह्मा जी भी नहीं रोक सकते। जी हाँ दोस्तों, कुछ ऐसी जानकारी है, कुछ ऐसी खुश्खबरी है, जिन्हें जानकर आपकी भी आँखों से नींद उड़ जाएगी। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में कुछ ऐसी महत्वपूर्ण बात हम आपको बताने जा रहे हैं, जिन्हें जानना आपके लिए अति महत्वपूर्ण है दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे तक आप अपने माइंड को, आप अपने दिल दिमाग को बिलकुल शा जी हाँ दोस्तों, क्योंकि अगले 24 घंटे के अंदर आपको वह चीज मिलेगी, जिसे पाने के लिए आप दिन रात एक कर दिये थे, वह चीज आपको मिलने वाला है। लव, लाइफ, स्वास्थिय, पारिवारिक जीवन, दैनिक दिन चर्या, वह अन्य सभी क्षेत्रों में क्या-क्या परिवर्तन होंगे, क्या-क्या बदलाव होंगे, इन सभी की संपूर्ण जानकारियां देंगे और कुछ सावधानियां भी बताएंगे। दोस्तों, आज आपको कई बड़े गुड न्यूज मिलेंगे। इस राश्य के जातकों को नौकरी में प्रमोशन के योग बनेंगे। जो लोग नौकरी कर रहे हैं, इस समय उनकी नौकरी में बदलाव हो सकता है या उनकी वेतन में व्रिध्ध हो सकती है और व्यापारियों के लिए बहुत बड़ी खुश्खबरी है। जिन व्यापारियों को काफी दिनों से व्यापार में घाटा चल रहा था, उनको अब लाब की स्थिती देखने को मिलेगा और तरक्की होगी। आने वाले अगले 24 घंटे नौकरी पैसा लोगों के लिए समय बहुत अच्छा रहेगा। नौकरी में प्रमोशन के योग बन रहे हैं दोस्तों, आपके नसीब का असली खेल शुरू होगा। जी हाँ, आज आपकी कई इच्छाएं पूरी होंगी और कई महत्वपूर्ण बदलाव आपके जीवन में दिखाई देंगे और आप अपने जीवन में दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। आपकी आर्थिक स्थिती पहले से काफी बहतर होने वाली है। देखिए दोस्तों, अगर आप नौकरी करते हैं तो आज आपको सहकर्मियों का साथ मिलेगा और सबसे बड़ी खुशखबरी आपके लिए यह है कि आपको नौकरी में प्रमोशन हो सकता है। कई बड़े धन योग का निर्मान हो रहा है। आज आपको मातारानी लक्ष्मी जी का आशीरवाद मिलेगा। लेकिन आज आप बिना सोचे समझे कोई भी काम ना करें और ना ही फिजूल यात्रा करें। नहीं तो आपको समस्या हो सकती है। सितारे कहते हैं आज आप दोस्तों के साथ घूमने फिरने में ज्यादा समय व्यर्थ करेंगे जो कि आपको उस पर थोड़ा ध्यान देना है। आने वाले अगले 24 घंटे तक समय और पैसा दोनों बजट करके चले, दोनों का मैनेज करके चले तो ये आपके लिए बहतर होंगे। आपके नाम का डंका बजेगा दोस्तों, आपके जीवन की एक नई शुरुवात होने वाली है। सभी समस्याएं आपके जीवन से दूर होगी। जीवन में आपने कभी सपने में भी नहीं सोचे होंगे कि ऐसा चमतकार और ऐसा बदलाव हमारे जीवन में कभी आएगा दोस्तों। अब आप सब जगह सफलता की जंडा गाने वाले हैं। आपके जीवन में उम्मीद की एक नई किरन जागने वाली है। दोस्तों, भगवान श्री हरी विश्णू जी के आशीरवाद से आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आप अपनी आँखों से देखने वाले हैं। बड़े से बड़ा चमतकार, बड़े से बड़े परिवर्तन। जी हाँ, जो लोग आपके उपर हंसते थे, आपके उपर तान जी हाँ दोस्तों, आप बिलकुल सही सुन रहे हैं, अब आप अपनी जिंदगी को पूरी शान शौकत के साथ देने वाले हैं, क्योंकि गरीबी और दुख दर्द में आप अपनी जिंदगी को बहुत जी लिए, अपनी जिंदगी को बहुत गुजार लिए, लेकिन अब आ आप अपनी बची खुची जिन्दगी को ऐसो आराम के साथ गुजरने वाले हैं। अपनी पर आधारित है। अपनी बची जिन्दगी को ऐसो आराम के साथ गुजरने वाले हैं। ताकि आप उनके बताए गए बातों में लगे और फिर आपका जीवन बरबाद हो जाए। दोस्तों एक बार हमेशा याद रखिएगा। अगर लोग आपके मुह पर अच्छे से बात कर रहे हैं तो अच्छे वे नहीं अच्छे। आप हैं, आप में अच्छाई है, गुण है। वही गुण की वजह से लोग आप से अच्छे से बात करते हैं। अगर बात समझ आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। राधे राधे जैश्री कृष्णा। चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर कैसी स्थितियों का निर्मान होगा, किस तरह के परिणाम आपको देखने को मिलेंगे, कौन से लाब होंगे, क्या खुश्खबरी मिलेगी और किस प्रकार से आप समय का सदुपयोग करेंगे, ताकि पूर्ण रूप से आपको इस ग्रह गोचर का लाब मिल सके। चलिए दोस्तों, जानते हैं, सबसे पहले आपकी जानकारी के लिए बता दें, कि इस समय अवधि में आपके उपर भगवान श्री हरी विष्णुजी की विशेश कृपा रहने वाली है, काफी अच्छे और बहतर परिणाम देखने को मिलेंगे, दोस्तों, निश्चित रूप से आपको इस समय अवधि में भाग्य का साथ में देगा, जिसके वजह से आप अपने जीवन में अच्छे खासी तरक्की करते हुए नजर आएंगे, श्रेष्ट और बहतर परिणाम की प्राप्ति होगी, कार्य क्षेत्र में भी आपको विशेश लाब होगा, रुके हुए पेंडिंग पड़े सभी कार्य आप समय पर कर पाएंगे, और एक बात हमेशा याद रखिएगा, मेरे प्यार मित्रों, और यह बात में पहले वीडियो में भी बताया है, और हमेशा से बताते आ रहा हूँ, कार्य कैसा भी हो, समय पर किया गया कार्य हमेशा बहतरीन और उचित परिणाम मिलता है, क्योंकि कार्य कभी छोटा बड़ा नहीं होता है, आप उन कार्यों को किस प्रकार करते हैं, परिणाम उसी हिसाब से मिलता है, सबको उतना ही 24 का समय कोई सोने में गुजार देता है तो वही कोई व्यक्ति उस समय को सोना बना लेता है दोस्तों भगवान श्री हरी विश्णु जी के आशीरवाद से आप अपने जीवन में बहतर काफी बहतर प्रदर्शन कर पाएंगे इस समय नए कार्य बनने की आशंका लग रही है भा सिवार से जुद्धे और रियल एस्टेट से जुद्धे हुए मुद्दों को आपको अब गंभीरता से लेने की जरूरत है आपको इनसे संबंधित कोई पत्र प्राप्त होगा पुरानी अधूरी अनसुलजी बातें अब आपको परेशान करेंगी और आप इन्हें सुलज जहाए बिना आगे नहीं बढ़ सकते आज सेहत और उर्जा दोनों ही आपके मजबूत पहलू है कोई काम असंभव नहीं लगता और आप सब काम निश्चित समय में बिन कोई परेशानी पूरा कर लेंगे वास्तव में आप इतना उर्जावान महसूस कर रहे हैं कि पिछले लंबे समय से कोई महनत का काम न करने के बावजूद आप डौड डेच या जिम के लिए जा सकते हैं आपकी शारीरिक फिटनेस जीवन के एनी सभी क्षेत्रों में भी दिखाई देगी क्योंकि आप सकारात्मक उर्जा और विचारों से भरे हुए हैं आज आपके पार्टन आपको अपने पार्टनर को संभालने के लिए कुछ समय तक अपनी भावनाओं को काबू में रखना होगा आज आपके समान हित के लोगों या एक समान व्यवसाय करने वालों के साथ वारतालाब होगी आपको इस अवसर का लाभ उठाना चाहिए एवं दूसरों को बरहाव एवं प्रोचसाहित करना चाहिए ताकि बदले में वे भी आपको समर्थन दें आपको उन लोगों से ज्यादा उम्मीद नहीं करनी चाहिए क्योंकि चीजें धीरे-धीरे खुलती हैं और लोगों को नई वस्तु या व्यक्ति पर भरोसा करने में समय लगता है आज चलते ह हुए सावधान रहें हलकी खरोचें आ सकती हैं न चाहते हुए भी आप किसी करीबी को बातों बातों में नाराज कर सकते हैं आज केवल अपने काम से ही मतलब रखना उपयुक्त रहेगा सिनेमा या किसी और मनोरंजक कार्यकल आप में समय बिता सकते हैं आपकी अत्यधिक व्यस्त दिन चर्या आपको स्वास्थे और फिटनेस संबंधी संबंधी किसी भी काम को गंभीरता पूर्वक लेने की राह में रोध्धा बनी हुई है वैसे तो आप अपने भोजन को लेकर जागरूक रहते अहीं लेकिन पिछले कई दिनों से आप अपने काम में उल्जे होने के कारण जंगफूड खा रहे हैं हाला कि काम का दबाव अभी हल्का होने वाला नहीं है तब भी आपको अपने स्वास्थे की खातिर आराम करने और स्वास्थे कर भोजन करने की कोशिश करनी चाहिए आज का दिन एकल व्यक्तियों के लिए विशेश रूप से अनुक आज आप एक गंभीर रिष्टे की दिशा में एक कदम उठा सकते हैं। चुनौती पूर्ण समय खत्म हो गया है। आपने सफलता पूर्वक बाधाओं को पार कर लिया है। जो की भाग्यने आप पर फेके थे। इसलिए ये बहुत आवश्यक है कि आप अपने को शांत बनाए रखे। इसके अलावा आप आराम करने की मुद्रा में आ सकते हैं। क्योंकि कार्य का दबाव आपके कार्य स्थल पर काफी कम हो गया है। अच्छा, कार्य प्रदर्शन आपके वित्तिय लाभ का मार्ग भी खोलेगा। लंबी अवधी के निवेश में पैसे का निवेश करने के लिए ये एक अच्छा समय है। आप आज उल्लास और कुछ कर गुजरने के मूड में हैं। आपके सामने आज भुत्त से अवसर आएंगे और आप उनका पूरा लाभ उठाने के लिए बहुत उत्साह में हैं। आज अगर आप अपने दिल की सुनेंगे तो वित्तिय निजी जीवन तथा संबंधों में भी बहुत सफलता मिलेगी। आज दिन घटनाओं भरा रहेगा और आप इसका हर पल आनंद उठाएंगे। आपकी तवचा सूखी और बेजान सी लग रही है। ऐसा केवल बदलते हुए मौसम के कारण ही नहीं बलकि आपके शारीर के अंदरूनी कारकों के कारण भी हो रहा है। आए आप कई चीजों की उपेक्षा कर रहे हैं। आपके पक्ष में है, इसका पूरा लाभ उठाने के लिए कुछ एकांत समय बिताने की योजना बनाएं। अगर परिवार बढ़ाने के बारे में सोच रहे हैं, तो यह सर्वोत्तम समय है। आप स्वाभाविक रूप से शक्ती और अधिकार के लिए आकर्शित रहे हैं और इस वजह से हमेशा आपने ध्यान केंद्रित कर काम किया है। आपका परिश्रम आज फल दे सकता है, लेकिन आप अपना धैर्य बनाए रखें और अपने समय के साथ चलें। ये भी आवयशक है कि आप अपने मन को भी व्यस्थित एवं खुला रखें। ज्यादा स्वच्छंद और अनुमानित न हो और उस तरह से आप सब के साथ एक अच्छे तरीके से कारे कर पाएंगे। आप एक पारिवारिक व्यक्ति हैं, पारिवारिक मूल्य ही आपकी सफलता का श्रोत है। आज भी शुभ की शुरुआत आपके घर से ही होगी और आपको नई काम्याबी दिलाएगी। आप विशेश लय में हैं, आज का दिन सार्थ होगा। मुश्किल समय में भी अपनी मुस्कान और हौसला बनाए रखें। आपकी सकारात्मक द्रिष्टी आपको औरों से अलग मुकाम पर ले जाएगी। अब समय आ गया है कि आपको अपनी धड़कन, रक्त-चाप और शुगर का स्तर जाचने के लिए एक मेडिकल उप प्रयास्थे प्राप्त करने के लिए जो जो प्रयास किये हैं उनका प्रभाव जांचने में भी मदद मिलेगी। आपकी लव लाइफ में रोचक समय चल रहा है। जिन्होंने अभी किसी के साथ अपने संबंध की शुरुआत की है, उन्हें इसे मजबूत बनाने के तरीको के बारे में सोचना चाहिए। आप दोनों प्यार और प्रतिभा दोनों को ही एक साथ बहुत अच्छे से लेकर चल सकते हैं। अपने भविश्य के बारे में सोच खुली रखें। लेकिन अभी कोई योजना निश्चित न करें। केवल समय के साथ चलते जाए।